टच योर हार्ट एक 2019 दक्षिण कोरियाई Kdrama है, जिसमें यू इन ना और ली डोंग वुक मुख्य भूमिका में हैं। एक मशहूर अभिनेत्री एक घोटाले में फंसने के बाद अपनी प्रतिष्ठा खो देती है। अपने करियर को फिर से बनाने के लिए उसे एक वकील के सचिव के रूप में काम करना पड़ता है, ताकि वह उस भूमिका के लिए तैयार हो सके। स्टोरी। टच योर हार्ट एक प्रसिद्ध अभिनेत्री यून सियो की कहानी है, जो अपनी खूबसूरती के लिए जानी जाती है, लेकिन अपने अभिनय कौशल से जूझ रही है। एक चैबुल परिवार के बेटे से जुड़े घोटाले में उलझने के बाद उसका करियर डूब जाता है। हालांकि उसकी किस्मत तब बदल जाती है जब एक नई स्क्रिप्ट गलती से उसके हाथ में आ जाती है, तो वह दावा करती है कि वह मुख्य किरदार निभाना चाहती है। हालांकि लेखक शुरू में उसकी प्रतिष्ठा के कारण काफी हिचकिचाते हैं, क्योंकि उसकी प्रसिद्धि का एक हिस्सा खराब अभिनय से आता है। यून सियो इसे किसी भी कीमत पर करना चाहती है। आखिरकार वह और उसके प्रबंध टीम लेखकों को मनाने में कामयाब हो जाते हैं। चूंकि यह भूमिका एक महिला वकील के लिए, इसलिए वह एक वास्तविक लॉ फर्म में तीन महीने की फील्ड ट्रेनिंग के लिए सहमत हो जाती है, ताकि वह इस भूमिका को वास्तविक और पेशेवर रूप से निभा सके। उसे लगता है कि वह यह कर सकती है और वह इस नाटक के लिए कुछ भी करने को तैयार है। वह जिस किरदार को निभाने वाली है वह एक वकील की सचिव की है। भूमिका की तैयारी के लिए यून सेओ को कुछ महीनों के लिए वास्तविक जीवन में एक वकील के सचिव के रूप में काम करना पड़ता है। एक प्रतिष्ठित लॉ फर्म में वकील कोन जंग रोक की एंट्री होती है। वो घमंडी, निर्दयी और अहंकार के लिए जाना जाता है। अप्रत्याशित रूप से उसका बॉस उसे ओन सीओ को तीन महीने के लिए अपने सचिव के रूप में काम करने का निर्देश देता है। वह इससे खुश नहीं है, लेकिन उसे स्वीकार करना पड़ता है। वो ऑलवेज लॉ फर्म में अपनी ट्रेनिंग शुरू करती है। कोन जंग रोक एक बहुत ही कठोर और तार्किक व्यक्ति है, जो लॉ फर्म में एकमात्र ऐसा व्यक्ति है जो यून सीओ के साथ सिर्फ इसलिए नरमी से पेश नहीं आता क्योंकि वह प्रसिद्ध है। वो निश्चित रूप से उसे ओ जिन सिम कहकर बुलाता है, जो उसका असली नाम है। यून सीओ उसका स्टेज नाम है, जबकि लॉ फर्म के अधिकांश कर्मचारी यून सेवा की चापलूसी करते हैं। जंग रोक उसके साथ बहुत सख्त है और वास्तव में उससे कुछ उम्मीद भी नहीं करता है, क्योंकि वो सोचता है कि यह बस एक भोली अभिनेत्री की तरह दिखती है जिसे पता नहीं कि लॉ फर्म में क्या होता है, इसलिए वो इसे गंभीरता से नहीं लेता है। हालांकि जैसे जैसे समय बीतता है वह आश्चर्यचकित हो जाता है कि वह कितना प्रयास करने को तैयार है। उसे एहसास होता है कि वास्तव में चीज़ों को याद रखने के अपने प्राकृतिक कौशल के कारण एक अच्छा सचिव बनने में काफ़ी सक्षम है। ये Kdrama उनके रिश्ते के विकास के रूप में उनका अनुसरण करता है और वे अंततः एक दूसरे के प्यार में पड़ जाते हैं, जो यून सेओ की प्रशिक्षण अवधि समाप्त होने और उसके अभिनय में वापस जाने के बाद भी जारी रहता है। क्या वे अलग हो जाएंगे या वे अभी भी साथ रह पाएंगे, ये जानने के लिए आपको यह Kdrama देखना होगा। रिव्यू। मुख्य जोड़ी में कमाल की केमिस्ट्री है। यूविन हर सीन में चमकती हैं, उनकी खूबसूरती और हाव भाव बिल्कुल सटीक है। ली डोंग वुक एक कुल दिल वाले वकील से एक प्यार करने वाले और समझदार प्रेमी में अद्भुत बदलाव दिखाते हैं। ये Kdrama आपको कुछ बिंदुओं पर हंसाएगा तो कुछ बिंदुओं पर रुलाएगा। मुझे लगता है कि इसने कानून का बहुत ही वास्तविक प्रतिनिधित्व किया और इस बारे में कि कैसे चीज़ें कभी-कभी जो दिखती हैं उससे बहुत अलग हो सकती हैं। यून सियो ने भी यह दर्शाने में शानदार काम किया कि जब आप एक सेलिब्रिटी होते हैं तो जीवन कितना कठिन हो सकता है। इसने कहानी को और अधिक वास्तविक बना दिया। ली डोंग वुक ने गंभीर वकील के रूप में अपनी भूमिका अविश्वसनीय रूप से निभाई है। ये ड्रामा निश्चित रूप से बहुत मज़ेदार और सुंदर है। कॉमेडी को ज़बरदस्ती नहीं बनाया गया है, ये पूरी तरह से परिस्थितिजन्य कॉमेडी है।
ऑफिस के स्टाफ ने ड्रामा को और भी रोचक बना दिया है। उन्होंने बहुत सारे मज़ेदार सीन दिए हैं, खासकर लॉ फर्म के सीईओ ने। क्यों देखें? ये एक शानदार सीरीज है, इसे देखते हुए आप कभी बोरियत महसूस नहीं करेंगे। अगर आप एक हल्की फुल्की रोमांटिक कॉमेडी देखना चाहते हैं तो इसे ज़रूर देखें। कहाँ देखें? इस Kdrama को आप एम एक्स प्लेयर पर हिंदी में देख सकते हैं।